दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कैसे है आप Realme Devices के Bootloader को Unlock कर सकते हो Bootloader यानि के वो software जो आपके phone को देता है High Level Security लेकिन अगर आप चाहते हैं आपके phone में Custom Recovery इंस्टोल करना, Custom Roms को या फिर Custom Kernel को इंस्टोल करना तो इसके लिए आपके phone के Bootloader का Unlock होना बहुत ज़रूरी है और साथ है आपके phone को easily root भी कर सकते हैं अगर आपके phone का Bootloader आपने Unlock कर लिया है हलाए कि phone को root बगार Unlock किये भी किया जा सकते हैं लेकिन आज के लिए तोड़ा डिफिकल्ट हो गया है तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं आपको step by step बताने वाला हूँ कैसे सारा process होने वाला है ये वीडियो जिन phones पर काम करेंगा वो है Realme 1, Realme 2 Pro, Realme 3, Realme 3 Pro, Realme 5, Realme 5 Pro, Realme X, Realme X2 Pro, Realme XT, Realme U1 इन सभी phones पर ये वीडियो काम करेंगा मैं ये process आपको सिर्फ एक phone पर करके दिखाने वाला हूँ लेकिन सभी phones पर process बिल्कुल सिमिलर है और आप हर step को verify कर सकते हो कि आप सही कर रहे हो के नहीं मैं आपको सारी detail दूँगा आप easily इसको कर सकोगे और phone खराब होने का तो इसमें कोई scope नहीं है तो इसलिए पहला काम करते हैं आपको जाना आपके phone की settings में यहां पर आपको जाना है about phone में और यहां version पर आपको 7-8-10 बार टैप करना है उसके बाद आपको एक option मिलेगा एक बार आप बैक जाएंगे यहां additional settings के अंदर नया option आपको मिलेगा developer options यहां पर आपको आना है OEM unlock पर और इस option को करते है enable अब आपको एक app को download करना है जिसका link में नीचे description में आपको दे दूँगा हरे एक phone के लिए app अलग है अब क्योंकि मैं यह process आपको दिखा रहा हूँ realme 1 पर करके इसलिए मैं download करने वाला हूँ यह APK realme 1 device के लिए आपके device के लिए आपको AP के नीचे description में मिल जाएगी ऐसा Google Drive का link आपको नीचे description में मिल जाएगा वहां से आप इसे download कर ले download करने के बाद आपको इसे कर लेना install और कर लेना इसे open कुछ 10 मिट के बाद आपको यहाँ पर check करना है query verification status पर आपको tap करना है और जैसे के आप देख सकते हो review successful दिखा रहा है यहाँ पर लेकिन अभी तक fast boot bindries इनेबल हुई नहीं है इसके लिए हमें यहाँ पर tap करना है नीचे start the in-depth test और जैसे यहाँ पर tap करेंगे उसके within 57 seconds यह phone हो जाएगा आपका boot fast boot mode में यह user interface जो आप देख रहे हो यह आपके phone पर अलग हो सकता है depending कि आपको उनसा phone unlock कर रहे हो लेकिन आप कैसे verify कर सकते हो आप fast boot mode में आगे है के नहीं आपको basically आपके phone को command send करनी है लेकिन इससे पहले आपको चाहेंगे fast boot की files जो आप download करेंगे google से आपको type करना है platform tools और यहाँ पर पहला ही link android.developer.com का इसे करेंगे open यहाँ पर mac linux और windows के लिए download available है मैं download विकर रहा हूं windows के लिए इसके बाद आपको और command line interface हो जाएगा open USB से phone connect करने के बाद आपको यहाँ पर एक command देनी है आपको type करना है fast boot space devices और जैसे आप enter करते हैं आपको यहाँ पर लिखा मिलना चाहिए alpha numeric id के बाजू में fast boot जैसे कि आप screen पर देख रहे हो अगर एंटर करने के बाद आपको यह लिखा नहीं मिलता ह Windows नहीं इस्टोल करती थे जब मैंने अपना phone पहली बार connect किया था मेरे computer से अगर आपके यह drivers इंस्टोल नहीं है तो fast boot command काम नहीं करेगी लेकिन अगर यहाँ पर drivers दिखा रहा है तो fast boot command आप देंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक alpha numeric id और बाजू मिलेखा म या फिर यह वाला या फिर जो future के जो phones आने वाले हैं उनका कोई अलग हो वह matter नहीं करता है अगर command execute हो जाती है तो मतलब आप अपने phone का अनलोक करने के लिए ready है fast boot devices से हमने verify कर लिया है USB connection को और अब हम use करने वाले है अगली command हमें type करना है fast boot space flashing space unlock और जैसे ही आप enter करेंगे आपको दिखेगा कुछ warning text दूस्तों जान रहा है अगर अब आप प्रोसीड करते हैं तो आपका phone का data सब delete हो जाएगा आपके phone के photos वगरा videos वगरा सब delete हो जाए और उसके बाद ही यह process करें तो अब यहाँ पराने के बाद अगर आपके fast boot mode का user interface यह black वाला है तो आपको volume up press करना है volume up press करने के बाद आपका phone हो जाएगा unlock लेकिन अगर आपके phone का fast boot mode है यह वाला तो आपको volume down की press करनी है जिससे की unlock boot loader वाला option select हो जाएगा और अब इसक जैसे आप power button को hit करेंगे आपका phone हो जागा unlock और अब आपको करना phone को restart इसके लिए आपको phone को command देनी है fast boot space reboot और जैसे अब enter करेंगे phone हो जागा restart आपको phone की settings में develop options में जाना है और आप check कर सकते हो यहाँ पर boot loader का status आप देख सकते हो मेरा phone हो गया unlock और इसी तरह सभी realme के phones हो जाते हैं unlock बड़ा ही simple process है इसके बाद आप अपने phone में easily custom recovery को install कर सकते हो custom ROMS को install कर सकते हो और चाहे तो अपने phone को root भी कर सकते हो तो दोस्तों यह था सारा process phone को unlock करने का unlock करने से आपके phone की warranty तो नहीं जाएगी लेकिन आपको face करने पड़ेंगे कुछ cons और सबसे पहला कौन है अपके phone में fingerprint काम करना बंद कर सकता है इसके अलावा आपका phone format हो जाएगा यह तो हमने अलड़ी discuss कर लिया है वाइडवान सपोर्ट L1 स L3 पर shift हो जाएगा यानि के Netflix वगारा जो streaming services है वहाँ पर आपको HD content आप stream नहीं कर सकोगे और यह obviously DRM content को protect करने के लिए है इसके इसके लाव जो दो बड़े generic cons है वह है आपके phone brick हो सकता है क्योंकि अपने phone को unlock कर दिया अब आप flashing जो करेंगे उसके ओपर depend करेगा कि आपका phone कैसे run कर रहा है अगर आप गलत flashing कर देते तो आपका phone permanently खराब भी हो सकता है और इसके लाबा लास्ट को है आपके phone की privacy breach हो सकती है आपके phone का data compromise हो सकता है तो दोस्तो यह था सारा process मुझे उमीद आपको वीडियो पसंदा होगा और सवाल इस वीडियो को देखने के लिए कर लेजेगा चैनल को सब्सक्राइब और साथी साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिगा मिलते एक लिए वीडियो म लागतान